Hello everyone, in last video we have discussed about the zero one knapsack problem using tabular method और हमने उसका एक प्रोग्राम के थ्रू पूरा इम्प्लीमेंटेशन भी देखा था कि कैसे Tabular Method के थ्रू हम 0 1 knapsack problem को सॉल्व करते हैं और कैसे ऑप्टिमल रिजल्ट फाइंड आउट करते हैं। इस वीडियो में हम 0 1 knapsack problem को Set Method से सॉल्व करके देखेंगे। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर हम तो यूनिवर्सिटी एग्जाम से रिलेटेड प्रिपरेशन कर रहे हैं या गेट एग्जाम से रिलेटेड प्रिपरेशन कर रहे हैं या कोई भी पर्टिकुलर कॉम्पिटेटिव एग्जाम से रिलेटेड प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो सेकंड मेथड सीखने की जरूरत क्या है, एक ही मेथड Tabular Method हमने किया है वही सफिशिएंट है। बट ऐसा नहीं है, क्योंकि Tabular Method यदि कल लास्ट वीडियो में भी मैंने बताया था, यदि कैपेसिटी बहुत ज्यादा है Tabular Method में आपको जितने नंबर ऑफ कैपेसिटी होती है प्लस वन का नंबर ऑफ कॉलम्स आपको क्रिएट करने होते हैं। यदि आप Set Method की बात करें तो Set Method में यदि कैपेसिटी बहुत ज्यादा है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा सॉल्यूशन फाइंड आउट करने। बट Tabular Method में यदि m equals to for example 60 होता 6 की जगह, तो आपको टोटल 60 कॉलम्स वहां पे क्रिएट करने होते हैं। वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत आपका बहुत टाइम कंज्यूमिंग टास्क हो जाता। That's why हम Set Method को यूज करते हैं। Now set Set Method और Tabular Method रिजल्ट सेम मिलेगा, कोई भी रिजल्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, optimal solution find find out करने के लिए होते हैं। यहाँ पे हम सेट थ्योरी का यूज करते हैं। नाउ यहाँ पे हमारे पास में क्वेश्चन गिवन है, टोटल हमारे पास में थ्री ऑब्जेक्ट है, n equals to three, और हर एक ऑब्जेक्ट का प्रॉफिट गिवन है, हर एक ऑब्जेक्ट का वेट गिवन है और capacity is six. Now Set Method से जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो let us assume first set is S zero set, और एस जीरो सेट में हम ये ये बोल रहे हैं कि हम ये अज्यूम करके चल रहे हैं, लाइक लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था कि जो हमारा वेट है यदि वो जीरो है, knapsack की कैपेसिटी भी जीरो है, तो मतलब कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ, ठीक। तो उसी केस में हम ये बोल रहे हैं कि for example the weight and capacity of the particular knapsack is zero zero, ठीक। मतलब इनिशियली हम ये बोल रहे हैं कि वेट भी जीरो है मेरा, कैपेसिटी भी जीरो है, मतलब प्रॉफिट भी जीरो है, वेट भी जीरो। फर्स्ट वाले को मैं प्रॉफिट कंसीडर कर रहा हूँ, सेकंड वाले को मैं वेट कंसीडर कर रहा हूँ। ये प्रॉफिट हो गया, ये वेट हो गया। नाउ अब मैं इसमें पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को रखना चाह रहा हूं, तो जब मैं रखूंगा तो इस सेट में कैसे रखूंगा, लेट सपोज S zero set का फर्स्ट कॉपी, एक कॉपी बना लेता हूं मैं इसकी, उसमें मैं यहाँ पे रखता हूं, then finally हम जो सेट है उनको मर्ज कर देंगे। नाउ सबसे पहले फर्स्ट ऑब्जेक्ट को मैं रख रहा हूं, तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट को रखने से मेरा प्रॉफिट कितना है वन, वेट कितना है इसका टू। सो क्या हो गया, प्रॉफिट प्लस प्रॉफिट को प्लस कर दें प्रॉफिट से तो कितना हो गया वन, वेट कितना है मेरा टू, सो टू प्लस जीरो तो कितना हो गया टू। तो एक सेट मेरे का ये निकल के आ गया वन टू। अब हम क्या करेंगे, दोनों सेट को कंबाइन कर देंगे। दोनों सेट को जैसे ही कंबाइन करेंगे तो एक न्यू सेट बनेगा जिसको हमने बोला एस जीरो। सो जीरो जीरो और वन टू, ये मेरा एक न्यू सेट बन के आ गया। ठीक, नाउ इतना करने के बाद, क्योंकि अभी आपने सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट को रखा है, अभी आपके पास दो ऑब्जेक्ट रिमेनिंग बचे हुए हैं, तो सेकंड नंबर के ऑब्जेक्ट को पिक करते हैं। Now second number के ऑब्जेक्ट का प्रॉफिट कितना है टू, वेट कितना है थ्री, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऐड करते जाएंगे। तो मैं क्या कर लूं, इसके पर्टिकुलर केस में एक एस वन का एक कॉपी बना लेता हूं। सो यहाँ पे देखिए जीरो प्लस टू तो कितना हो गया टू, और जीरो प्लस थ्री कितना हो गया थ्री, तो एक सेट आपका ये बन गया। ठीक, now next one, इस वाले से भी आप चेक करेंगे तो वन प्लस टू तो कितना हो गया आपके पास में थ्री, एंड टू प्लस थ्री कितना हो गया आपके पास में फाइव। तो आप क्या करेंगे, फाइनली इस सेट को कंबाइन कर देंगे तो एक न्यू सेट बनाएंगे, क्योंकि अभी हमारा थर्ड ऑब्जेक्ट बचा हुआ है तो उसको न्यू सेट का नेम दे दिया एस टू। Now अब इन, इन दोनों को कंबाइन करें, ठीक, तो यहाँ पे कंबाइन करा, ये जीरो जीरो एक सेट हो गया, वन टू दूसरा सेट हो गया, then to three आपके पास में तीसरा सेट हो गया, थ्री फाइव आपके पास में चौथा सेट हो गया। अब जब भी, भी आप सेट को कंबाइन करेंगे तो कंबाइन करते वक्त आपको एक चीज का ध्यान रखना पड़ेगा कि ये आप वे, वेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये कैपेसिटी से वेट आपका ज्यादा नहीं होना चाहिए। यदि कैपेसिटी से बाय चांस वेट आपका ज्यादा हो गया तो उस पर्टिकुलर केस में आप उसमें रख ही नहीं सकते, रख ही नहीं सकते, तो उस पर्टिकुलर सेट को आपको वहां से डिस्कार्ड करना पड़ेगा। वो सिचुएशन अभी आगे आएगी तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। Now third object को पिक करते हैं, तो थर्ड जो ऑब्जेक्ट को पिक करने के लिए एक एस टू का वन कॉपी बना लेते हैं। थर्ड ऑब्जेक्ट को पिक करते हैं तो थर्ड ऑब्जेक्ट का प्रॉफिट कितना है फाइव, फाइव प्लस जीरो कितना हो गया फाइव, now zero plus four कितना हो गया फोर, ठीक है, तो एक ही आ गया। Second one is five plus one कितना हो गया सिक्स, फोर प्लस टू कितना हो गया सिक्स, तो सेकंड हो गया। Now two plus five कितना हो गया सेवन, थ्री प्लस फोर कितना हो गया आपके पास में सेवन, now next three plus five कितना हो गया एट, एंड फाइव प्लस फोर कितना हो गया नाइन। ठीक, अब यहां पे जब मैं एस थ्री सेट बनाऊंगा जो कि मेरा फाइनल कंक्लूजन होगा, तो एस थ्री सेट बनाते वक्त मुझे उस सेट को डिस्कार्ड करना है जिस सेट में वेट मतलब कैपेसिटी से ज्यादा हो रहा है। तो देखिए कौन कौन सा, यहां पे यदि आप देखें एट और नाइन, तो नाइन is the wait, तो नाइन कैपेसिटी कितनी थी आपकी सिक्स, तो ये वाला तो आपका डिस्कार्ड हो जाएगा। Now next one, क्या seven is greater as compare to capacity? Yes greater है, तो ये भी आपका डिस्कार्ड हो जाएगा। क्या सिक्स ग्रेटर है कैपेसिटी से? नो, तो कैपेसिटी सिक्स वाला हम यहाँ पे रख सकते हैं। ठीक, एक चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज आपको एक, एक और चीज देखनी है। देखिए यदि आपने फॉर एग्जांपल किसी पर्टिकुलर वेट को रखा तो उससे प्रॉफिट भी आपका इंक्रीज होगा, मतलब वेट जैसे ही आएगा प्रॉफिट इंक्रीज होगा। ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं कि वेट रखे ही नहीं और प्रॉफिट इंक्रीज हो जाए, तो ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं। तो हमें वो पर्टिकुलर पेयर को भी आइडेंटिफाई करना है। तो weight is zero, profit is zero, weight is zero, profit is one, weight two, profit two, weight three. ठीक है, मतलब प्रॉफिट बढ़ रहा है तो वेट भी बढ़ रहा है, यहां भी प्रॉफिट बढ़ा तो वेट बढ़ा। बट यहां पे आप देखो इस पर्टिकुलर केस में प्रॉफिट तो बढ़ा लेकिन वेट आपका नहीं बढ़ा, तो ऐसा कैसे पॉसिबल है भाई? प्रॉफिट बढ़ रहा है बट वेट नहीं बढ़ रहा है, मतलब knapsack में आपने कोई ऑब्जेक्ट को रखा ही नहीं तो प्रॉफिट कैसे बढ़ सकता है? ठीक, मतलब दोनों चीजें आपकी बढ़ना चाहिए। तो ऐसे पर्टिकुलर केसेस को हम ये बोलते हैं dominance, dominance rule. This, this situation is called as a dominance rule. So इसको बोलते हैं डोमिनेंस रूल। डोमिनेंस रूल ये कहता है कि आप क्या करो, उस पर्टिकुलर सेट को डिस्कार्ड कर दो, उस पर्टिकुलर पेयर को और सेट को डिस्कार्ड कर दो जिस पर्टिकुलर से आपको प्रॉफिट कम मिल रहा है और वेट बढ़ रहा है। मतलब यहां पे देखना, यदि इसके प्रीवियस वाले पे आऊं तो थ्री प्रॉफिट वेट फाइव, यहां इन दोनों को कंपेयर करूं तो प्रॉफिट कितना फाइव और वेट कितना है फोर। ठीक, तो किसमें कम लग रहा है? यदि आप देखो तो इस वाले में वेट भी कम है जिससे प्रॉफिट ज्यादा लग रहा है। तो इस पर्टिकुलर केस में हम इस वाले को उसके एक प्रीवियस वाले को डिस्कार्ड कर देते हैं। ऐसी सिचुएशन और कहीं भी आपको नहीं मिलेगी। सो फाइनल कंक्लूड कर रहा हूं। फाइनल जो मेरे पास में सेट बन रहा है zero zero one two two three, इसको डिस्कार्ड कर दिया तो ये हो गया फाइव फोर और ये हो गया आपके पास में सिक्स सिक्स। यदि आप इसको देखें तो प्रॉफिट यदि नहीं है तो वेट भी नहीं है, प्रॉफिट बढ़ा तो वेट बढ़ा, प्रॉफिट बढ़ा तो वेट बढ़ा, प्रॉफिट बढ़ा तो वेट बढ़ा। ठीक है, अब यहाँ पे प्रॉफिट कितना भी हो सकता है, फाइव है फाइव थाउजेंड भी हो सकता है, बट आप वेट थ्री था तो यहाँ आप देखो आप वेट फोर हुआ। ठीक, now profit बढ़ा वेट बढ़ा, ये बन गया आपका फाइनल सेट। और इस फाइनल सेट में जैसे कि लास्ट, लास्ट लेक्चर में हमने ये देखा था कि जो फाइनल आपको रिटर्न कर रहा था वो लास्ट वाला कर रहा था, तो यहां पे भी लास्ट वाला ही आपका प्रॉफिट होगा। अब हमें क्या चेक करना है यहां पर, जैसे कि नहीं आपको सिक्स सिक्स इस पर्टिकुलर पेयर से प्रॉफिट मिला है, हाईएस्ट प्रॉफिट अचीव हुआ है, तो हमें ये चेक करना है कि ये जो पर्टिकुलर पेयर है सिक्स सिक्स, ये पेयर क्या प्रीवियस वाले सेट में एग्जिस्ट करता है, मतलब सिक्स सिक्स, सिक्स सिक्स क्या बिलोंग करता है आपके एस थ्री सेट को? यस करता है। क्या सिक्स सिक्स आपका बिलोंग करता है एस टू सेट को?
यदि S2 सेट को बिलोंग कर रहा है, क्या S2 सेट को बिलोंग कर रहा है? नो, S2 सेट को बिलोंग नहीं कर रहा है। मतलब हम ये बोल रहे हैं कि जो हम एक एक्स्ट्रा एरे मेंटेन करके रख रहे थे, जिसमें हम ये बता रहे थे कि किस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को हमने पिक किया और किस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को हमने पिक नहीं किया, तो इस केस में ऑब्जेक्ट नंबर थ्री को आपने पिक किया तो वन पर पुट कर देंगे। जीरो मतलब ये कि आपने उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को पिक नहीं किया, वन मींस उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को पिक किया, जिसको पिक किया मतलब उससे आपने प्रॉफिट अचीव किया। नाउ ऑब्जेक्ट नंबर थर्ड को आपने पिक किया। नाउ पिक करने के बाद में ए सिक्स और सिक्स, इसमें से अब हम क्या करेंगे, ये पर्टिकुलर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है प्रॉफिट को, तो इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट नंबर थ्री सिक्स के प्रॉफिट को देखिए, थ्री के प्रॉफिट को देखिए फाइव, इसके वेट को देखिए कितना फोर, तो फाइनली क्या बन जाएगा वन टू। अब आपके पास में एक और सेट आ गया, एक और पेयर आ गया वन टू, इसको आपको चेक करना है। तो क्या वन टू पेयर बिलोंग करता है सेट एस टू को, तो हम चेक कर लेते हैं, यस करता है, ठीक है। तो हम इसके प्रीवियस वाले को भी देखेंगे, क्या वन टू पेयर बिलोंग कर रहा है सेट एस वन को, तो वन टू पेयर क्या बिलोंग कर रहा है सेट एस वन को, यस कर रहा है, तो इसको भी कर रहे हैं। क्या वन टू पेयर बिलोंग कर रहा है सेट एस जीरो को, तो एस जीरो में है क्या, नहीं, एस जीरो में नहीं है। इट मींस इस ये पर्टिकुलर प्रॉफिट आपने किस पर्टिकुलर सेट से मिल रहा है, एस वन से, तो एस वन को क्या कर देंगे वन, और एस टू को क्या कर देंगे इस पर्टिकुलर केस में जीरो। नाउ अब आप देखें तो वन टू, सो वन इसका वन मतलब फर्स्ट वाला ऑब्जेक्ट, फर्स्ट वाला ऑब्जेक्ट का प्रॉफिट कितना था वन और वेट कितना था टू, तो फाइनली आपके पास में क्या आ गया जीरो जीरो, ठीक। तो इस तरह से आप Set Method के थ्रू कोई भी क्वेश्चन जिसकी कैपेसिटी बहुत ज्यादा भी है तो उसको भी सॉल्व कर सकते हैं using set method. So this is all about the zero one knapsack problem using set method. Thank you so much.